नमस्कार, Janta Ka Aaina में फिर एक बार आपका स्वागत है। ओलंपिक मेडल जीते हुए हमारे महिला पहलवान जो कि एक महीना धरने पर बैठे थे, उनका कहना था कि उनके साथ यौन उत्पीड़न हो रहा है। रेसलिंग फेडरेशन के अध्यक्ष brij bhushan sharan singh इसके खिलाफ FIR लगाने की मांग कर रहे थे, इसको गिरफ्तार करने की मांग कर रहे थे। इनका कहना है एक महिला पहलवान नहीं, 6-7 महिला पहलवानों ने कहा कि इनके साथ यौन उत्पीड़न किया गया है, एक बार नहीं अनेक बार किया गया है, उन पर दबाव डाला गया है, उनके कैरियर को धोखे में लाया गया है, उनको धमकाया गया है। ये सब होते हुए उनको दिल्ली में jantar mantar पर बैठना पड़ा। इतना सब करने के बाद भी brij bhushan Singh गिरफ्तार नहीं हुआ। तो क्या brij bhushan Singh की गिरफ्तारी होगी? ये पहलवान गृह मंत्री अमित शाह से मिले, ये पहलवान खेल मंत्री अनुराग ठाकुर से मिले, उनको बहुत सारे आश्वासन दिए गए, लेकिन क्या brij bhushan Singh, अ, शरण सिंह को गिरफ्तार किया जाएगा? आज जो परिस्थिति बनी है उसके अनुसार brij bhushan sharan singh की गिरफ्तारी नहीं होने वाली, ऐसा ही दिखाई दे रहा है। जो बाल पहलवान थी उसने भी, अ, यौन शोषण का आरोप लगाया था, उसके पिता को डराया धमकाया जा रहा है, ऐसी बातें फैलाई जा रही है कि उन्होंने अपना केस वापस ले लिया है, ऐसी बातें, अ, फैलाई जा रही है कि उन्होंने स्टेटमेंट दिया है कि उनकी बच्ची के साथ यौन शोषण नहीं हुआ। तो तरह-तरह से दबाव डालने की कोशिश की जा रही है, माहौल ऐसा बनाने की कोशिश की जा रही है कि, कि पहलवानों ने सरेंडर कर दिया है, ऐसा माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है कि पहलवानों ने झूठा FIR लिखाया, ऐसा माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है कि उनको राजनीतिक कारणों से भड़काया जा रहा था, ऐसा बताने की कोशिश की जा रही है कि उनको, उनको कोई साजिश का हिस्सा बनाया गया है, ऐसा बताने की कोशिश की जा रही है कि ये मोदी सरकार को बदनाम करने के लिए ये किया जा रहा है। पूरी सरकारी मशीनरी एक साथ लग गई है कि किसी भी तरह से इन महिला पहलवानों पर दबाव डाला जाए और दबाव डालने के बाद इनको अपने स्टैंड से वापस लेने के लिए लगाया जाए, मजबूर किया जाए और, अ, ये केस रफा दफा किया जाए। तो ये पूरी कोशिश, क्योंकि इन महिला पहलवानों ने तो यहाँ तक 28 तारीख को इनको घसीटा गया, घसीट घसीट कर इनको, अ, गाड़ियों में भरा गया। गाड़ियों में जब भरा गया तो इनका, जब ये परेशान थी तो इनका चेहरा सोशल मीडिया पर फैलाया गया कि उनका चेहरा, अ, हंसता हुआ चेहरा था। फिर उसके बाद उनको लॉकअप में रखा गया, उसके बाद उनको, उनके ऊपर FIR बनाया गया कि उन्होंने जो है दंगा करने की कोशिश की, अनलॉफुल असेंबली किया, उन्होंने मोर्चा निकाला गलत तरीके से। इस तरह का जितना भी दमन हो सकता है, एक तो मीडिया द्वारा, दूसरा पुलिस द्वारा, तीसरा राजनीति राजनीतिक दबाव डालकर ये पूरा तंत्र उस उपयोग किया जा रहा है कि किसी भी तरह से इन महिला पहलवानों को दबाकर चुप बिठा दिया जाए। दूसरी तरफ कौन है? एक बीजेपी का एमपी, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, उसके खिलाफ जब इतना सारे आरोप लगा रहे हैं, इतनी सारी महिला एथलीट आरोप लगा रही हैं, और वो महिला एथलीट कोई मामूली एथलीट नहीं है, वो महिला एथलीट जो है इस भारत देश के लिए उन्होंने ओलंपिक से मेडल लाया है, ऐसी एथलीट जब ये आरोप लगा रही हैं, सरकार ये भूमिका ले सकती थी, ठीक है हम जांच करेंगे, FIR दर्ज हो गया है, हम पूरी जांच करेंगे, जांच के पीरियड में हम ब्रिजभूषण सिंह को जो उसके पद से हटा देंगे, उनको किसी भी तरह का सपोर्ट नहीं देंगे। लेकिन उसकी बजाय पूरी तरह से बीजेपी खुलकर आ गई। ये ब्रिजभूषण सिंह अयोध्या चले गए, अयोध्या के साधु उनको उनके लिए मोर्चा निकालने वाले थे, तब जब बात आगे बढ़ी तो उनको रोका गया। वो बार बार बयानबाजी देते जा रहे हैं। अभी 11 तारीख को ऐसा रखा गया है कि ब्रिजभूषण सिंह के जो संसदीय क्षेत्र है वहां पर बीजेपी वाले मोर्चा निकालने वाले हैं। अनुराग ठाक, ठाकुर से मिले खेल मंत्री, तभी ये बताया जा रहा है कि 15 तारीख को चार्जशीट जमा होने वाली है ब्रिजभूषण के खिलाफ। चार्जशीट फाइल होने का मतलब ये है कि जांच कंप्लीट हो गई है, तो ब्रिजभूषण सिंह उसके बाद आराम से कहेगा कि सब इन्वेस्टिगेशन हो गया है, अब कोई कस्टडी की जरूरत नहीं है। इनको तो उसे कस्टडी में लेने के बाद जब पो, POCSO Act लगा है तो सबसे पहले उनको उसको कस्टडी में लेना चाहिए था, ताकि जितने भी गवाह हैं वे निडर होकर अपना बयान दे सके। अगर वो वो बाहर था और बयानबाजी कर रहा था तो ये जाहिर की बात है कि उसके सामने कोई भी आकर उसके खिलाफ बयान नहीं दे सकता था। दूसरी बात है कि वो वो जब तक खुला घूम रहा था, एक समाज का भी कॉन्फिडेंस लॉ एंड ऑर्डर पर नहीं था कि ऐसा अपराधी, इतनी महिला पहलवान जब ये एलिगेशन लगा रही हैं, ये वो कह रही हैं, तभी भी सरकार को उसकी उनकी पड़ी नहीं है। तीसरा कि वो जांच एजेंसियां जो दिल्ली पुलिस है वो केंद्र के अंडर में ही है और वो बीजेपी का ही एमपी है, तो जांच एजेंसी भी जो है वो निष्पक्ष रूप से काम नहीं कर सकती है। तो ये सब माहौल को ठीक करने का काम केंद्र सरकार का था, लेकिन उन्होंने पूरी तरह से इस एमपी का समर्थन किया और खुली तरह से जो होता है वो होने दिया गया और उल्टा केंद्र सरकार की ही पुलिस मशीनरी ने इन पहलवानों के खिलाफ दमन किया। ये मामला अंतर्राष्ट्रीय बना, सब जगह पर बात होने लगी।
पूरे हरियाणा में उत्तेजना फैली, किसानों ने पूरा पूरी तरह से समल समर्थन दिया, पूरे देश में मोर्चे निकले। ओलंपिक का मेडल वो गंगा में बहाने के लिए भी चले गए, गए थे, उनको रोका गया। फिर राष्ट्रपति से भी उन्होंने गुहार लगाई, उन्होंने इनडायरेक्टली भी राष्ट्रपति को बोला कि वो हमारे आंदोलन स्थल से कुछ ही किलोमीटर की दूरी पर है, दो किलोमीटर की दूरी पर है, उन्होंने कुछ नहीं बोला। और ये सत्ता के नशे में इनको लगता है कि हम मैनेज कर लेंगे। तो आज मीडिया क्या दिखा रहा है? ये जो पहलवान है वो चुप बैठ गए हैं, ये पहलवानों ने अपनी नौकरी वापस से ज्वाइन कर ली है, ये पहलवानों ने अपना आंदोलन बंद कर दिया है। जो लोगों ने ये बयान भी दिया था, जो बाल रेसलर थी जिसने अपना बयान दिया था, उसके पिताजी ने बयान भी वापस ले लिया है। इस तरह से ये पूरा माहौल को, आंदोलन को कमजोर करके, ये पूरी तरह से दबाव लाकर सत्ता का उपयोग करके ये पूरे आंदोलन को दबाया गया है। अगर ये ऐसा ही चलता है तो कल क्या कोई भी परिवार अपनी बच्चियों को कुश्ती में भेजेंगी, इस तरह से खेलों के लिए भेजेंगी? उनके डर, उनके मनों में डर नहीं होगा? लड़कियां अब आगे आएंगी क्या पहलवान बनने के लिए? ये भी डर लगा रहेगा। क्या उनको अच्छा वातावरण मिल रहा है कि यहाँ तक कि इस महिला पहलवानों ने प्रधानमंत्री को भी एक साल पहले ही कह, कह दिया था कि देखिए हमारे साथ यौन उत्पीड़न हो रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री ने कुछ नहीं किया। उन्होंने कहा कि खेल मंत्रालय आपको फोन करेगा, खेल मंत्रालय ने तो कोई फोन नहीं किया। और मीडिया में सूत्रों के हवाले से गलत-गलत खबरें फैलाई जा रही हैं। ऐसे केसेस में गिरफ्तारी जरूरी होती है ताकि एक विश्वास का माहौल बन सके, ताकि गवाह आगे आ सके, वो अपनी गवाही दे सके। लेकिन ऐसा कोई माहौल बनाया नहीं गया है। अभी चार्जशीट फाइल होने के बाद उसको बेल लेने में मदद की जाएगी और वो बेल आराम से ले लेगा। अगर उसको एक परसेंट भी डर होता कि उसको गिरफ्तार किया जा सकता है तो वो एंटिसिपेटरी बेल ले लेता, उसके लिए जाता। लेकिन उसको अच्छी तरह से मालूम है, सरकार ने brij bhushan singh को बता दिया है कि आपके साथ कुछ नहीं होने वाला है, आपको बेल लेने के लिए भी जाने की जरूरत नहीं है। आपकी रक्षा करना और आपके हितों की रक्षा करना, ये सरकार ने अपनी जवाबदारी ले ली है और वो बहुत अच्छी तरह से ये जवाबदारी सरकार ने निभाई है। तो अभी सिर्फ फैसला किसको करना है? फैसला जनता को कर, करना है। हमारे प्रधानमंत्री हमेशा कहते हैं बेटी पढ़ाओ बेट, बेटी बचाओ करके, तो ये नारा वो लेते हैं, वो महिलाओं के बारे में बोलते हैं। लेकिन जब ओलंपिक चैंपियन महिला आपसे कहती है कि मेरे साथ इस तरह से अन्याय अत्याचार हो रहा है, तो आप अत्याचारी का साथ देते हैं, तो ये सिर्फ आज तक जो भी आपने महिलाओं के फेवर में कहा वो पूरी तरह से ढकोसला है और आने वाले चुनाव में जनता इसका जवाब मांग रही है आपसे और जनता इससे जवाब मांगेगी कि आपने जब हमारी महिलाएं, हमारी रेसलर, हमारी पहलवान अपने ऊपर हुए अत्याचार के लिए गुहार लगा रही थी तो प्रधानमंत्री चुप थे। धन्यवाद। तो देखते रहिए jantakaaaina। ये video आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। jantakaaaina channel आपको पसंद आ रहा है तो सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे चैनल को आप आर्थिक मदद कीजिए ताकि हम अच्छे से आपको सच्चाई बताते रहें। इस चैनल को मदद करने के लिए आप चैनल के पेज पर ज्वाइन बटन दबाइए और वहां पर जो भी राशि आप देना चाहते हैं आप वो राशि चुनकर jantakaaaina को मदद कीजिए। तो धन्यवाद, देखते रहिए jantakaaaina।